हलो गाईस जै महाकाल आप सभी का स्वागत है ससिस तड़का कीचन में क्या आपके भी गुलगप्पे के पानी में वो मजा नहीं आता है जो स्ट्रीट रिस्टाइल या ठेले वाले भाईया लोग गुलगप्पा खिलाते हैं और बहुत ही मजे लेकर के आप सब खाते हैं तो वही पानी आज मैं दो तरीके से घर पर बनाने वाली हूँ एक मैं खटा तीखा चटपटा पानी और मीठा पानी गुलगप्पे का चलिये आज बनाते हैं स्ट्रीट रिस्टाइल में देर किस बात की रेसिपी सुरू करते हैं सबसे पहले इमली का पानी तयार करना है तो इसके लिए एक चमच मैंने इमली ले लिया है थोड़ा सा पानी डाल देंगे गैस अन करके लो फ्लेम पर इसे एक उबाला आने देंगे आप सब चाहे तो इसे ओबरनाइट के लिए भिंगो सकते हैं या तीन चार घंटे के लिए भी आप इसे पानी में भिंगो करके यहां पर मैंने कुछ हरे लहसुन के पते लिये हैं क्योंकि आजकल हरे लहसुन के पते बहुत अच्छे मिल रहे हैं तो थोड़े से चार डंठल के जितना मैंने लिये थे लहसुन के पते तो उसे भी काट करके डाल दिया है और तीन हरी मिर्च का मैं इस्तमाल करूंगी और तो दिखिए यहां पर इसका पेश्ट बन चुका है इस तरीके से अब क्या करूंगी मैं एक चमच के करीब निकाल दूंगी और इसे मैं छोले में मिक्स करूंगी इस हरे धनिये और लहसुन के चटनी को और बाकी मैं छनी में छान लूंगी इस तरीके से छानना इसे बहुत जरूरी है जो मोटे चंक्स है वो छनी में आपके रह जाएंगे और हमें हरे धनिये लहसुन के सभी चीजों के हमें पानी प्राप्त हो जाएंगे तो देखिए इस तरीके से आप चमच से अच्छे से दबाते हुए छान लीजिए और ये लीजिए ये जो खुजा वाला प टोरे में मैंने ट्रांसफर कर लिया है खुब अच्छे से हाथों से मसल मसल करके इसके सारे पल्प निकाल लेना है इस तरीके से और उसी छनी को वापस से मैंने ले लिया है और चान करके इसे मैं ले लूँगी तो देखिए इमली का पल्प पतला सा निकल करके तयार हो गय मेठा पानी बना लेते हैं तो उसके लिए मैं आधा इमली के पल्प को एक पतिली में डाल दूंगी और थोड़ा सा मैं बचा लूंगी तीखा पानी बनाने के लिए अब गैस ओन कर दिया है और यहां पर मीठे के लिए मैं यहां पर गुड का इस्तमाल करी हूं मीठा पानी अब इसमें गुड को ढल देना है तो तीन गुड का इस्तमाल किया है आप सब चाहे तो चीनी का भी इसमालtı कर सकते हैं यह आपके उपर निर भर है कि आप गुड वाला पानी बनाना चाहते है या फिर चीनी वाला लोफ लें पर इसे में उबलने देंगे जब तक कि दूसरे साइड मैंने तवा रख दिया है गुलगपे के पानी के लिए मसाला तयार करने वाले हैं तो यहां पर एक चमच जीरा ले लिया है साबुत और आधा चमच काली मेच एक चमच सौफ यानि जितना जीरा लिया है उतना ही सौफ का इस्तमाल करना है हमें और एक छोटी लाइची तो इन सभी को अच्छे से हमें जब तक इसमिस से अच्छे से खुजबू नहीं आ जाती है तब तक हमें भून लेना है यानि इसे हलका सा सुनारा होने तक भून लेना है चलाते हुए अब यह अच्छे से भून गया है गैस का अफले में यहां पर बंद कर देना है और थोड़ी दिर के लिए चलाते रहेंगे और अच्छे से ठंडा कर लेंगे जब यह अच्छे से ठंडा होगा तब इसका हम पाउडर बनाएंगे तो चलिए इसे ठंडा होने देते हैं आ जाते हैं अप अपने गुलगपे पानी को बनाने की तरफ तो यहाँ पर ग्रीन इमली का पलप आप अच्छा से मिल्ट हो गया है उपल्ठ को बन जाता है अगर ज़्यादा quantity में आप बना रहे हैं मसाला गुलगपपा पानी के लिए तो आप इसे grander में भी डाल करके पीछ सकते हैं तो आप सब देख सकते हैं बहुत अच्छा powder बन करके तयार हो गया है तो आधा आधा मात्रा में दोनों में हम यहाँ पर यह मसाला डाल देना है और यहाँ पर आधा चमच के जितना मैंने दोनों में चाट मसाला डाल दिया है नमक स्वात के अनुसार जाएगा आप जितना quantity में बना रहे हैं उसी अनुसार काला नमक और white नमक दोनों डालिएगा तो काला नमक भी मैंने डाला है यहाँ पर और white नमक भी डाला है तो उसे हिसाब से दोनों नमक आप बाद में पानी बनाते वक्त देख लीजेगा कितना आपको नमक चाहिए अब इस पानी को और भी चटपटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर स्टाट्रिक का इस्तमाल किया है यानि जो श्ट्रिट श्टाइल ठेले वाले भाईया लोग नीबू का सत्य इस्तमाल करते हैं तो देखे ग्रीन वाले पानी में आधा चमच की जितना मैंने सत्य नीबू का डाला है और यह जो खटा मीठा पानी बना रहे हैं उसमें एक चुटकी मैंने डाला है और आधा चमच की जितना मैंने तीखा लालमीच पाउडर भी डाला है कि इसमें थोड़ा सा तीखा पन भी आ जाए तो इसे अब साइड में रखते हैं चलिए अब तड़के की तयारी कर लेते हैं घर ओन करके कल्चुटर रख दिया है और उसमें आधा चमच के जितना मैंने तेल डाल दिया है जो मिठा वाला पानी बनाया है उसमें भी लगा दिया है और बाकी का तड़का हम ग्रीन पानी में लगा देंगे यानि तीखा वाला जो पानी हमने बनाया है उसमें भी लगा देना है और ये आप मत भूलिएगा दोनों पानी में आपको तड़का जरूर लगाना है इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है अगर आप फिले वाला जैसा स्वात चाहते हैं तो ये तड़का जरूर यानि आधा आधा गिलास में दोनों में पानी मिक्स कर लूँगी और अच्छे से मिला लूँगी सभी चीजों को तो जब आपका पानी तयार हो जाए तो एक बार नमक टेस्ट कर लीजेगा अगर कम लगता है तो नमक आप डाल दीजेगा इसमें गुलगप्पे का पानी तयार है यानि मीठा पानी भी तयार है और तीखा पानी भी तयार है और सबसे महत्तपुड बात जब आपका पानी तयार हो जाए तो कम से कम एक से दो घंटे के लिए ढख करके रख दीजे साइड में ताकि सभी चीजों का फ्लेवर जो है पानी में अच्छे से आ जाए त और आप इसे गुलगप्पे के साथ इन दोनों पानी को enjoy कर सकते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों मीठा पानी भी बहुत ही चटपटा बनाता अच्छा बना था और तीखा पानी भी बहुत ही tasty बना था तो मैंने ये इश्टी टी स्टाइल वाला पानी बनाना थेले वाले भाया से ही सीखा है इसी तरीके से उन्होंने मुझे बताया था दोनों तरीके का पानी तयार है और छोले भी तयар है मेरे गोलगपे भी तयार है आप सभी चाहे तो गुलगप्पे कैसे बनाते हैं इसकी रेसिपी ससिस तड़का किचन पे आप सभी को मिल जाएगा आप सब सर्च करके देख सकते हैं तो चलिए अब मैं जा रही हूँ अपने गुलगपे एंज्वाय करने और यकीन मानिए दोस्तों मैं बता नहीं सकती दो